सेना में नौकरी का जहांसा देकर एक करोड़ 31 लाग रुपे की ठगी मामले में तीसरा आरोपी विग्रफतार हर्याणा के भीवानी का मामला और दोगी क्छेतर थाना पुलिस को नफे सिंग ने रिपोर्ट देकर दर्ज कराया था मामला तीस जुवाओं को सेना में नौकरी लगवाने के नाम पर खुद को आर्मी में करना बताने वाले सिप्रेम कुमार को दिये थे एक करोड़ 31 लाग रुपे हराज्तान के सिद मुका रहने वाला है आरोपी विकास पुलिस पूश्ताज में किया बड़ा खुलासा बोला सिप्रेम कुमार के कहने पर करता था सेना में भरती कराने के नाम पर युगाओं से ठगी पुलिस मामले की तहह तक जाने के लिए आरोपियों से कर रही कड़ी पूश्ताज इदर पाकिस्तानी सहना के लिए LOC पर बंकर बना रहा चीन भारत्य स्रक्षा एजन्सियों ने सरकार को ती जानकारी कहा चीनी निर्माण कंपनी ने P.O.K. में बनाया अपना कारियाल है हरकतों से बाज नहीं आ रहा चीन, LAC पर भारत चीन के बीच काफी समय से तनाव कमा होड़ और इदर जमू कश्मीर के खुलगाम में आतंकियों स्रक्षा बलों के बीच मुटवेड हुई शुरू आतंकियों की सुचनाबर स्रक्षा बलोंने की घेराबंदी दोनों तरफ से गोली बारी शुरू बारतियों स्रक्षा बलोंने इससे पहले भी अप्रेशन चला कर आतंकियों को किया था सफाय